तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को यह बताने वाले हैं कि अगर आप बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं तो इसी बीच आप सबके लिए एक गुड न्यूज़ है जो कि इस वीडियो में मैं आप सभी को देने वाला हूं। और दूसरी बड़ी बात क्या है कि इस बार सिलेक्शन लेना काफ़ी ज़्यादा आसान है आप सभी के लिए। ऐसा क्यों है? कंपटीशन पिछली बार के मुकाबले इस बार कम रहने वाला है, ऐसा क्यों है? सारे ही टॉपिक पर हम बात करेंगे। हम आप सभी को सब कुछ यहाँ पे बताने वाले हैं कि आपकी भर्ती में Cut Off किस प्रकार से बनाया जाएगा, क्योंकि Cut Off को लेकर लगातार युवा परेशान है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इसी बीच यहाँ पे एक आरटीआई का रिप्लाई काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, उसके बारे में भी मैं आप सभी को जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और भी महत्वपूर्ण जानकारी मैं आप सबको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप भी बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 1526 पदों के लिए अगर आपने फॉर्म को अप्लाई किया है, जिसमें कि पूरे ऑल सीएपीएफ को मिलाकर BSF, CISF, ITBP, Assam rifle, SSB सभी वैकेंसीज को मिलाकर ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। तब सारी फोर्सें मिलाकर यहाँ पे टोटल एचसीएम की वैकेंसी यहाँ पे 1526 निकल के आई हुई है। अगर आप इस पदों के लिए आवेदन किया है तो 8 जुलाई 2024 तक इसके लिए आवेदन हो रहे थे। अगर आपने आवेदन कर दिया है तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी यह है कि आप सभी के सबसे पहले इस भर्ती में फिजिकल होने वाले हैं। फिजिकल में आप सभी का 1600 मीटर रनिंग होगा। आपको यहाँ पे पाँच सॉरी दोस्तों छः मिनट तीस सेकंड के अंदर 1600 मीटर रनिंग क्वालिफाई करना होगा। फीमेल का यहाँ पे रनिंग होने वाला है 800 मीटर और चार मिनट पैंतालीस सेकंड के अंदर फीमेल को भी यहाँ पे रनिंग क्वालिफाई करना होगा। जैसे आप सभी ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आप सभी का यहाँ पर हाइट मापा जाएगा। मेल की हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल का है एक सौ पचपन सेंटीमीटर। इस प्रकार से आपके फिजिकल को यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं इस वीडियो में कि यदि आपने इसके लिए आवेदन किया है तो आपके अंदर कहीं ना कहीं ये सवाल चल रहा होगा कि आखिर इसका फिजिकल कब होगा, आरटीआई की रिप्लाई में क्या कुछ बताया गया है। देखिए, आपको बता दें, कभी भी जब भी आप आरटीआई लगाते हैं, किसी भी भर्ती को लेकर जब आप आरटीआई लगाते हैं तो उसमें ये चीज़ें पता चलती हैं कि किस भर्ती, किस वैकेंसी में कितनी रिक्रूटमेंट खाली है या किस भर्ती के बारे में आप बात कर रहे हो, उस भर्ती के बारे में पूरा डिटेल जो है वो आरटीआई रिप्लाई में आपको मिलता है। लेकिन ये चीज़ें देखने को नहीं मिलता कि आपका फिजिकल कब होगा, आपका फिजिकल कब होगा ये कभी आरटीआई के रिप्लाई में नहीं आएगा। उसमें रीज़न क्या है कि अगर उनको Physical Date बतानी ही होती तो जब बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो उसी में ही Physical Date भी इंक्लूड रहता, लेकिन Physical Date उसमें नहीं था। तो इसका मतलब यह है कि फिजिकल के बारे में किसी को पता नहीं होता फिजिकल कब होगा, क्योंकि इसकी नोडल एजेंसी जो है वो बीएसएफ ही है। तो बीएसएफ ही आप सबकी फिजिकल यहाँ पे लेगी। तो बीएसएफ जब फिजिकल करवाएगी तो बीएसएफ के ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपकी आपका फिजिकल कब लेगा, पहले से इसकी जानकारी यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं इस वीडियो में कि आखिर यदि आपने बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के फॉर्म को आवेदन कर ही दिया है और आरटीआई रिप्लाई अगर आप सभी ने देख ही लिया है तो आपको यहाँ पे चिंता नहीं करना है। सिर्फ आपको वैकेंसी के बारे में बताया जाएगा कितनी वैकेंसी आई हुई है और उस भर्ती की स्थिति क्या है, ये चीज़ें आपको बताई जाएंगी। हाँ, यहाँ तक कि ये भी पता कर सकते हो कि आखिर इस भर्ती में कितने फॉर्म आवेदन हुए हैं आरटीआई रिप्लाई लगाकर, लेकिन ये चीज़ें पता नहीं कर सकते कि आखिर फिजिकल कब होने वाला है। अगर नोटिफिकेशन में डेट लिखा होता कि हाँ फिजिकल इस तारीख से होगा, तो अगर आप आरटीआई लगाते हैं फिजिकल को लेकर तो वो भी आरटीआई रिप्लाई में भी वही डेट देखा था, लेकिन यहाँ पे Physical Date के बारे में कोई चीज़ें नहीं पता, किसी को नहीं पता। लेकिन एक जानकारी यहाँ पे ये निकल के आ रही है कि यदि आप फिजिकल का इंतजार कर रहे हैं तो अपने फिजिकल की प्रिपरेशन यहाँ पे करते रहिए, क्योंकि आगे आने वाले कुछ ही समय के अंदर आप सभी के फिजिकल यहाँ पे कंप्लीट करवाए जाएंगे। अगर देखा जाए यहाँ पर तो ये एक बड़ी भर्ती बन चुकी है। इसमें साढ़े सात साल साढ़े सात लाख से लेकर आठ लाख फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। तो अगर आपने भी इसके लिए आवेदन किया है तो इसमें कॉम्पिटिशन कम है। कॉम्पिटिशन इसलिए कम है क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पे आई हुई है। टोटल मिला के पंद्रह सौ छब्बीस वैकेंसी आई हुई है। फॉर्म यहाँ पे साढ़े सात लाख से लेकर आठ लाख फॉर्म यहाँ पे अप्लाई हो चुके हैं। और इतना फॉर्म अप्लाई होने के बाद अब हर बच्चे को लग रहा है कि कंपटीशन किस प्रकार से आसान है। देखिए, आपको बता दें बीएसएफ में दो हज़ार बाईस तेईस में तीन सौ तेईस पदों पर बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी निकाली गई थी, जिसके लिए यहाँ पे चार लाख के समथिंग फॉर्म अप्लाई हुआ था, जिसमें तीन सौ तेईस वैकेंसी थी। अगर तीन सौ तेईस को हम यहाँ पे दोगुना कर देते हैं तो एवरेजन यहाँ पे लेके चलते हैं छः सौ मान लो, ठीक है, मोटा मोटा छः सौ वैकेंसी मान लो दोगुनी हो गई। तो अगर फॉर्म अगर देखा जाए चार दूनी आठ, यानी आठ लाख फॉर्म अप्लाई होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे उस वैकेंसी के मुकाबले देखा जाए कम से कम यहाँ पे पाँच गुनी वैकेंसीज यहाँ पे बढ़ के आई है। टोटल यहाँ पे बात किया जाए तो पंद्रह सौ छब्बीस पदों पर वैकेंसी आई हुई है, जिसमें साढ़े सात से लेकर आठ लाख फॉर्म अप्लाई हुआ है। तो पिछली बार के मुकाबले देखा जाए कंपटीशन जो है इस बार कम रहने वाला है। आपका सिलेक्शन इसमें हो सकता है अगर आप इसकी तैयारी करते हैं तो। दौड़ होगा, आप क्वालिफाई कर लेंगे, उसके बाद पेपर होगा, जैसे आप पेपर देकर आते हैं उसके बाद आप सभी का टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट आप सभी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है। अगर आप मेल हैं या फीमेल हैं, दोनों का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। पैंतीस वर्ड पर मिनट आप सभी को यहाँ पे इंग्लिश में टाइपिंग करना होगा और तीस वर्ड पर मिनट आप सभी को यहाँ पे हिंदी में टाइपिंग करना होगा। दोनों में से आप सभी को एक टाइपिंग यहाँ पे करना बिल्कुल अनिवार्य है, चाहे हिंदी करिए चाहे इंग्लिश करिए, लेकिन आपको टाइपिंग यहाँ पे आना चाहिए। तो अगर आपको टाइपिंग बिल्कुल नहीं आता, टाइपिंग का टी भी अगर आपको नहीं आता, तो आप टाइपिंग अभी से शुरू कर दीजिए। अगर आपको हल्का फुल्का टाइपिंग आता है तो आप सभी चाहो तो फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद भी टाइपिंग शुरू कर सकते हो। आपके ऊपर, आपके कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार से टाइपिंग को कितना जल्दबाजी में आप जल्दी में सीख जाएंगे, ठीक है। अब अगली बात यहाँ पर निकल के आती है, Cut Off किस प्रकार से बनेगी। देखिए, जब भी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की वैकेंसी किसी भी फोर्सेस में निकल के आती है तो यह वैकेंसी पूरे ऑल ओवर इंडिया के लिए आती है, ठीक है। इसमें वैकेंसी जो है वो स्टेट वाइज नहीं रहती, पूरे ऑल ओवर इंडिया को मिलाकर वैकेंसी निकाली जाती है। यहाँ पे होता क्या है, जब वैकेंसी स्टेट वाइज होती है तो असम हो गया या फिर बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जिनकी Cut Off यहाँ पे कम देखने को मिल जाती है, और वहीं यूपी, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, इन सब की Cut Off यहाँ पे हर बार हाई देखने को मिल जाती है। लेकिन जब वैकेंसी पूरे ऑल ओवर इंडिया को मिलाकर आई है तो ऑल ओवर इंडिया मिलाकर Cut Off बनेगी, और जब इस प्रकार से Cut Off बनेगी तो ये मायने नहीं ये मायने नहीं रखता कि आप असम से हैं तो आपको कम नंबर लाने पर सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको फाइट करना पड़ेगा पूरे पूरी वैकेंसी से और पूरी ऑल ओवर इंडिया से आपको फाइट यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो इसमें जो ज़्यादा बेनिफिट होता है वो यहाँ पे उन स्टेट का होता है जिनकी Cut Off यहाँ पे हाई देखने को मिलती है। ज़्यादातर बच्चे जो होंगे वहीं से सेलेक्ट होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मायने रखती है, तो आप इस पर नज़रअंदाज नहीं कर सकते। वैकेंसी आप सबकी पंद्रह सौ छब्बीस है, ऑल इंडिया Cut Off बनेगी, तो कहीं ना कहीं उन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रिलीफ मिलेगा जो बच्चे यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान से बिलोंग करते हैं।
जिनकी Cut Off यहाँ पे हर बार हाई देखने को मिलती है उनको यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है, लेकिन उन स्टेट को यहाँ पे हल्का फुल्का घाटा देखने को मिल सकता है जो बच्चे आसाम से आते हैं या फिर उन स्टेट से आते हैं जिनकी Cut Off यहाँ पे कम देखने को मिल सकता है, जैसे आसाम, नागालैंड, उसी प्रकार से नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट हैं सारे मिलाकर, ठीक है। इस प्रकार से जैसे गुजरात हो गया, गुजरात में भी Cut Off कम जाता है। जब ऑल इंडिया Cut Off लगेगी तो उनको और मेहनत यहाँ पे करना पड़ेगा जिनकी Cut Off यहाँ पे कम जाती है। तो इसलिए आप परेशान बिल्कुल मत होइएगा। आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे बता दिया गया है कि अगर आप S C S T O B C हैं, अगर आप S C S T O B C हैं, सॉरी दोस्तों, अगर आप जनरल E W S O B C हैं तो आपकी Cut Off यहाँ पे जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो है 45%, ठीक है। अगर आप S C S T O B C हैं तो आपका यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो है 40%, लेकिन ये मिनिमम है, ठीक है। इसके आगे आपकी Cut Off लगेगी और उस Cut Off के बेसिस पर आप सबको यहाँ पे बुलाया जाएगा नेक्स्ट रिक्रूट, मतलब नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आपको बुलाया जाएगा, यानी यानी टाइपिंग और आपके मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। बाकी फिजिकल तो आपका पहले हो जाएगा, फिर आपका एग्जाम होगा। एग्जाम में 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर रहने वाले हैं, 100 मिनट के अंदर आपको क्वेश्चन हल करने पड़ेंगे। निगेटिव मार्किंग एग्जाम में है नहीं, तो आप चाहो तो इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। कॉम्पिटिशन भी कम है, मैंने आपको बता दिया, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। लेकिन फिजिकल के बारे में मैंने आपको अभी एग्जैक्ट डेट नहीं बताया कि आखिर फिजिकल इसके कब तक हो सकते हैं। लेकिन आप एक काम करिएगा, नेक्स्ट मंथ को ही फिजिकल लेकर चलिएगा, यानी अगस्त के महीने में, यानी अगस्त के लास्ट तक आप सभी के फिजिकल यहाँ पे शुरू होंगे। तो सितंबर विथ आप सभी का फिजिकल होगा और उसके बाद नवंबर दिसंबर में आप सभी के यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट हो जाएंगे। तो इसलिए फिजिकल जो है अगस्त में होना तय है। तो अगस्त को मानकर आप सभी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि फिजिकल अगर आप सभी क्वालिफाई करते हैं, अगर आप सभी फिजिकल क्वालिफाई करते हैं तभी आपको एग्जाम में बैठने का मौका मिलेगा। इस प्रकार से भर्ती आपकी कंप्लीट होगी। तो आप प्रोसेस में लग जाइए, तैयारी में लग जाइए, चाहे रनिंग हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे मेडिकल हो, कुछ भी हो, आप पूरी तरीके से यहाँ पर प्रिपेयर रहिए अगर आपको सिलेक्शन लेना है 2024-25 में तो, ठीक है। बहुत सारे नए बच्चे हैं जो कि पहली बार बीएसएफ में फॉर्म अप्लाई किए होंगे, उन सबको मैं बता दूं कि आपको चिंता नहीं करना है, आपको डरना नहीं है, सिर्फ आपको फिजिकल की प्रैक्टिस करके जाना है, आप फिजिकल यहाँ पर क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी से, तब तक के लिए जय हिंद।